Hi guys, this is Paritosh and you are watching I speak about money. Guys, कुछ समय पहले आप में से काफ़ी लोगों ने मुझे रिक्वेस्ट करी थी कि मैं UTI Nifty 200 momentum 30 index को रिव्यू करूं, index fund को रिव्यू करूं। हालांकि 4 तारीख को उसकी लास्ट क्लोजिंग डेट थी N F O की, बट वो दोबारा 12 तारीख को रीओपन हो रहा है। तो आज इस वीडियो में हम इसी पर्टिकुलर फंड को रिव्यू करने वाले हैं। इसको हम तीन पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। और मैंने वैसे इस पे मोमेंटम इन्वेस्टिंग पे ऑलरेडी एक बार पहले वीडियो बनाई थी, लेकिन मैं आज फिर दोबारा एक ब्रीफ वीडियो बना रहा हूं इस पे यहाँ पे और इस पर्टिकुलर फंड को रिव्यू कर रहा हूं। तो पहले हम बात करेंगे मोमेंटम इन्वेस्टिंग होती क्या है, फिर हम इस पर्टिकुलर फंड को या इस स्ट्रैटेजी को रिव्यू करेंगे, कंपैरिजन करेंगे किससे, निफ्टी 50 से। यानी अगर मेरे पास Nifty 200 momentum 30 index, जो कि ये फंड जिस इंडेक्स को रेप्लिकेट करता है, हम इसको कंपैरिजन करेंगे निफ्टी 50 से, क्योंकि निफ्टी 50 एक काफी पॉपुलर index fund है। Most of the passive kind of investor invest their money in Nifty 50 index, अगर उनको index fund में निवेश करना है तो हम इसको कंपैरिजन करेंगे। और तीसरा लास्ट में मैं आपको अपना सजेशन दूंगा कि आपको इस index fund में जाना चाहिए, निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो पहले बात करते हैं कि मोमेंटम इन्वेस्टिंग होती क्या है। तो सर मोमेंटम इन्वेस्टिंग सिंपल, अगर मुझे प्लेन सिंपल तरीके से आपको बताना पड़े, मैं ऐसे Stocks को पिक कर रहा हूं जहां पे मोमेंटम बना हुआ है। अब मैंने मोमेंटम देखने के लिए कौन से Stocks है जहां पे 6 महीने और 12 महीने के रिटर्न्स कंसिस्टेंटली बढ़ रहे हैं, क्योंकि एक थ्योरी है कि अगर आप ऐसे Stocks में पैसा निवेश कर रहे हो जो कंसिस्टेंटली बढ़ रहे हैं, ये उम्मीद की जाती है कि वो आगे भी बढ़ेंगे। तो मोमेंटम इन्वेस्टिंग यही है। तो इस index fund में UTI Nifty 200 momentum 30 index fund में बेसिकली फंड मैनेजर रेप्लिकेट करेगा Nifty 200 momentum 30 index. तो निफ्टी मोमेंटम 230 इंडेक्स बेसिकली आपका अगस्त 2020 में लॉन्च हुआ था, ज़्यादा टाइम नहीं है, लेकिन इसका बेस इंडेक्स, इसका जो बेस प्राइस है वो 2005 से इंडेक्स में है। तो ये जो भी बेसिकली जो मैं डेटा आपको बताने वाला हूं, ये मैंने पूरा डिटेल्स एनएसई की वेबसाइट से फेच करा है, तब मैं आपको कंपैरिजन में दिखाऊंगा। तो यहाँ पे जो UTI Nifty 200 momentum 30 index है, ये रेप्लिकेट करेगा अपने Nifty 200 momentum 30 index को, same to same, same to same copy. जैसे कि अगर जो भी आपके निफ्टी 50 के इंडेक्स फंड्स होते हैं वो कॉपी करते हैं, रेप्लिकेट करते हैं निफ्टी 50 को। तो यहाँ पे ये Nifty 200 momentum 30 index को रेप्लिकेट करेगा। अब Nifty 200 momentum 30 index में से जो इसकी बेसिकली स्ट्रैटेजी है वो ये है कि यहाँ पे शुरू के टॉप 100 कंपनीज यानी लार्ज कैप में से और बाकी रिमेनिंग मिड कैप कंपनीज में से ऐसे Stocks को ये इंडेक्स चूज करता है जहां पे मोमेंटम ज्यादा है। अब मोमेंटम देखने के लिए लोग क्या करते हैं कि लास्ट 6 महीने के रिटर्न Stocks के और 12 महीनों के रिटर्न्स और उसको एनालिसिस करते हैं डेली वॉलेटिलिटी से, यानी डेली वॉलेटिलिटी से, और वहां से उनकी एक रैंकिंग निकाली जाती है और उनमें से जो भी टॉप 30 Stocks होंगे जिनकी momentum ज्यादा होगा, साथ में volatility कम होगी, उन Stocks को इस इंडेक्स में एड ऑन किया जाता है और ये फंड उसी इंडेक्स को रेप्लिकेट करता है। तो अब मैं आपको वीडियो में आगे बताऊंगा, इसको मैं कंपैरिजन करने वाला हूं निफ्टी 50 से। यहाँ पे हमने 2010 से लेके 2021 तक का पूरा डेटा फैच किया हुआ है एनएसई की वेबसाइट पे, और ये मैं आपको 5 इयर्स डेली रोलिंग रिटर्न्स का एनालिसिस कर रहा हूं। यानी आप कभी भी निवेश कर रहे हो तो आपके इन्वेस्टमेंट्स की रिटर्न्स मिलने की प्रोबेबिलिटी कितनी है और उसको हम कंपेरिजन करने वाले हैं निफ्टी 50 से। साथ ही में आ, मैंने यहाँ पे आ, इसके इन्वेस्टमेंट परफॉर्मेंस भी देखने वाले कि अगर आप इन दोनों इंडेक्स में पैसा लगा रहे हो तो आपको रिटर्न्स कितना मिल रहा है, आपके हाथ में जो वापस जो पूरा फंड वैल्यू आ रहा है अगर एक लॉन्ग टेन्योर में वो कितना आ रहा है। तो गाइस ये मेरी आ, मैंने निफ्टी 50 और निफ्टी मोमेंटम 30 दोनों के मैंने ये एनएसई की वेबसाइट पे 2010 से लेके डेटा फैच किया हुआ है क्लोजिंग प्राइस का, और फिर मैंने इसके रोलिंग रिटर्न्स निकाले हुए हैं, मैनुअली रोलिंग रिटर्न्स निकाले हुए ताकि आपको कंपैरिजन दिखा सकूं। तो मैंने यहाँ पे 5 इयर्स के डेली रोलिंग रिटर्न्स निकाले हुए हैं। तो पहले मैं आपको डायरेक्टली वो दिखाता हूँ यहाँ पे। तो आप ये देख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे मैंने 2010 से लेके 2021 तक के मैं I am investing my money in इस in this index fund Nifty 200 momentum 30 and I am holding this my money for 5 years. तो हर 5 साल के टेन्योर में I am beating Nifty 50 every time, most of the time I am beating Nifty 50। Nifty 50 में हालांकि कुछ पर्टिकुलर पीरियड ऐसे थे 5 साल के जहां पे आप यहाँ पे देख सकते हो जहां पे you made negative returns. आपको ये दिख रहा होगा ये जो 0% से नीचे है, यानी 5 साल में ऐसे भी टाइम था जहां निफ्टी 50 में आपने पैसा लगाया और नेगेटिव रिटर्न्स कमाए। लेकिन यहाँ पे कोई भी ऐसा टेन्योर नहीं था अगर मैं इसे 2010 से 2021 के कंपैरिजन की बात करूं तो। ये मेरा 5 इयर्स का डेली रोलिंग रिटर्न्स है जो मैंने मैनुअली कैलकुलेट करा है। अब हम बात करते हैं इन्वेस्टमेंट परफॉर्मेंस की कि भाई मैंने 2010 में पैसा लगाया दोनों में, तो मेरी आज पाँच मार्च, पाँच मार्च को कि 5 मार्च तक की डिटेल्स ली हुई है मैंने, 5 मार्च तक की, तो 5 मार्च में मेरी आज उस पूरे 1 लाख रुपए की वैल्यू कितनी है। तो सर अगर वही मैं 1 लाख रुपए लगाता, मैंने उसको बेस प्राइस सेम किया हुआ है, तो उसमें आपकी निफ्टी 50 में उस आज 1 लाख रुपए की वैल्यू होती लगभग 2,43,551 के आसपास। लेकिन वही आपका निफ्टी मोमेंटम 30 में आज उसकी वैल्यू होती लगभग 5,39,520। हालांकि ये इंडेक्स अगस्त 2020 में लॉन्च हुआ है, लेकिन जो इसका बेस प्राइस कंसीडर किया गया है एनएसई की वेबसाइट पे वो 2005 से किया गया है, तो वो डेटा हमारे पास अवेलेबल है, एनएसई की वेबसाइट पे आप जाके देख सकते हो। तो बेस प्राइस यानी उस पर्टिकुलर इंडेक्स की जो स्ट्रैटेजी है उसका रिटर्न्स का परफॉर्मेंस कैसा है, वो फैच करने के बाद ये चार्ट मैंने बनाया है। तो उस एक लाख रुपए की वैल्यू पांच लाख उनतालीस हजार पांच सौ बीस के करीब की वैल्यू है, लेकिन वही निफ्टी फिफ्टी में आपकी दो लाख तिरालीस हजार पांच सौ इक्यावन रुपए है। तो इस क्राइटेरिया में डेफिनेटली निफ्टी फिफ्टी और निफ्टी मोमेंटम थर्टी बीट कर रहा है। लेकिन अब मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता हूं जो निफ्टी फिफ्टी के फेवर में जाती है। अब वो देखिए आप रैली आफ्टर कोविड। देखो यहाँ पे वी ऑल नो कि मार्केट करेक्ट हुआ और मार्च के बाद मार्केट में एक अच्छी खासी रैली रही है, बहुत तगड़ी रैली रही है कि हर सेक्टर, हर स्टॉक एंड uh, काफी सारे निफ्टी फिफ्टी की companies given a very good returns. Reasons क्या है इसके पीछे? रीजंस गाइस सिंपल इतना है क्योंकि निफ्टी फिफ्टी में जो वेटेज दिया जाता है, शुरू की जो टॉप टेन कंपनीज है उनका वेटेज निफ्टी फिफ्टी में मोर देन सिक्सटी परसेंट है, और जो शुरू की टॉप टेन कंपनीज है उनमें performance comparatively they earn more than sixty percent returns अगर if you will compare the performance of the Nifty fifty. मतलब निफ्टी फिफ्टी की जो परफॉर्मेंस है उसकी सिक्सटी परसेंट परफॉर्मेंस शुरू की टॉप टेन Stocks में आती है और वहां पे कोई किसी भी तरीके की कोई कैपिंग नहीं है। तो वहां पे आपने रिटर्न साइड में अगर आफ्टर रैली की बात करें तो आप देखोगे यहाँ पे क्लैरिटी के साथ में कि निफ्टी फिफ्टी उस पर्टिकुलर पीरियड में मार्च से लेके दो हज़ार इक्कीस अभी तक की बात करें तो Nifty fifty is beating to Nifty momentum thirty. Reason क्यों है? क्योंकि मोमेंटम इन्वेस्टिंग में आपकी इंडेक्स में पांच साढ़े पांच परसेंट की कैपिंग है, मतलब जिस Stocks में मोमेंटम बना हुआ है वहां पे पांच साढ़े पांच परसेंट से ज्यादा का वेटेज आप नहीं रख सकते। लेकिन हमें मालूम है कि एच डी एफ सी में भी लगभग आठ साढ़े आठ परसेंट का वेटेज है निफ्टी फिफ्टी में, रिलायंस का भी है, शुरू की टॉप टेन कंपनीज का तो सिक्सटी परसेंट वेटेज है निफ्टी फिफ्टी में, बाकी रिमेनिंग कंपनीज फोर्टी परसेंट का जो फोर्टी कंपनीज है उनका वेटेज चालीस परसेंट है। लेकिन निफ्टी फिफ्टी की कंपनीज में किसी भी तरीके का कोई रेस्ट्रिक्शंस नहीं है वेटेज का, वहां पे फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन का है। जबकि मोमेंटम में एक स्ट्रैटेजिकली है कि आपको पहले मोमेंटम स्कोर निकाला जाता है, फिर उसको मल्टीप्लाई करते हो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन से, फिर उसके बेसिस पे वेटेज को डिसाइन किया जाता है और वो वेटेज लगभग पांच साढ़े पांच करीब का वेटेज है। ये डिटेल्स बेसिकली मैं आपको उनके प्रोडक्ट नोट दे दूं, उस प्रोडक्ट नोट में ही चीजें मेंशन्ड है ताकि आप इसको थोड़ा सा और क्रॉस वेरीफाई कर सको। इसी तरीके से दो हज़ार नौ और दो हज़ार दस में भी सेम सिनेरियो था। दो हज़ार नौ में भी और दो हज़ार दस दोनों पर्टिकुलर पीरियड में, ये क्योंकि दो हज़ार नौ का है, आप देखोगे Nifty fifty is beating the two hundred momentum. तो यानी कहने का मतलब ये है जहां भी मार्केट में बहुत तगड़ी रैली है, सुपर रैली है, मार्केट बहुत हायर वैल्यूएशन पर ट्रेड हो रहा है, शुरू की जो टॉप हंड्रेड कंपनीज है, लार्ज कैप कंपनीज है, ब्लू चिप कंपनीज है, is performing very well, उनके रिटर्न्स बहुत अपर साइड में है, तो definitely Nifty 50 is beating the 200 momentum index. But over a period of time अगर आप इस मार, ब्रॉड मार्केट रैली को देखोगे तो वो मैंने आपको दिखाया फाइव ईयर रोलिंग रिटर्न्स के बेसिस पे कि वहां पे momentum investing is beating to Nifty 50। लेकिन अब सेक्टर रोटेशन की बात करते हैं, क्योंकि हम यहाँ पे UTI Nifty 200 momentum 30 index जो कि Nifty 200 momentum 30 index को रेप्लिकेट कर रहा है, तो उसमें कुछ सेक्टर एलोकेशन भी है। अब देखो इस चीज, इस स्ट्रैटेजी का एक अलग से एक अलग सुपरली बेनिफिट भी है, यानी हर सेक्टर देखो जब भी मार्केट में रैली है और किसी पर्टिकुलर Stocks में रैली है तो उसके सेक्टर में भी रैली है, तो यहाँ पे सेक्टर का रोटेशन भी देखोगे आप, जो कि एक काफी अच्छी बात है, क्योंकि आप, आप ऐसे सेक्टर में निवेश कर रहे हो जो कि ट्रेंडिंग है। तो देखो कि दिसंबर में भी ऑटोमोबाइल था, लेकिन मेटल का जो कंट्रीब्यूशन दिसंबर में और जनवरी में लगभग 11-12% का है अभी जनवरी के जो पोर्टफोलियो में है इस इंडेक्स में। लेकिन उससे पहले दिसंबर में और जून में मेटल नहीं था, एंड we all know कि मेटल में तो रैली हुई है लास्ट के दिसंबर के बाद से, दिसंबर और जनवरी में, दिसंबर जनवरी और फरवरी मार्च में मेटल में, मेटल Stocks में तगड़ी रैली हुई है, तो उसका फायदा इस इंडेक्स को मिला है। इसी तरीके से फार्मा IT में जून में भी था और IT में जून में, दिसंबर में और 19 में बहुत तगड़ी रैली हुई है। उसके बाद रैली थोड़ी सी ठंडी पड़ गई थी IT में, लेकिन अब फिर थोड़ा बहुत रैली हो रही है दिसंबर और जनवरी में, तो वहां पे भी इसका वेटेज, वेटेज है, मतलब सेक्टर का रोटेशन हो रहा है। साथ ही में आप देखोगे फाइनेंशियल सर्विसेज पहले था दिसंबर में और जून में, लेकिन अब इस वेटेज में जनवरी दिसंबर, जून में, दिसंबर में, जनवरी में उसका वेटेज इतना नहीं है, कंपेरेटिवली कम है, लगभग 8% का, लेकिन पहले वेटेज ज्यादा था। इसी तरीके से आप देखोगे ऑयल एंड गैस में भी थोड़ा सा वेटेज बढ़ गया और हमें वी ऑल नो कि ऑयल एंड गैस में जनवरी में रैली देख रहे हैं हम। बाकी अदर सेक्टर, तो सेक्टर का rotation, aggressive sector rotation has worked very well for the index and that is the reason Nifty 200 Momentum 30 index is beating to Nifty 50 in a over a period of time. अगर आप तो अगर आपका लॉन्ग टेन्योर है more than 5 years, more than 7 years, you can hold it, तो डेफिनेटली एक अच्छी स्ट्रैटेजी के लिए एक अच्छी स्ट्रैटेजी है। लेकिन वही है, मार्केट में रैली है क्योंकि इसमें एक वेटेज का आपका कैपिंग है, तो वहां पे some point of time Nifty 50 short period में ज्यादा परफॉर्म करेगा Nifty 200 momentum 30 index, जो मैंने अभी आपको दिखाया है। तो गाइस अब आपने देख ही लिया होगा ऑलरेडी कि Nifty 200 momentum 30 index basically एक काफी अच्छा फंड है, स्ट्रैटेजी काफी अच्छी है और कंसिस्टेंटली बीट कर रहा है निफ्टी 50 से। If will compare with the Nifty 50 over a long period of time, 10 साल का अगर मैंने टेनोर जैसे मैंने आपको बताया। अब सवाल ये उठता है कि क्या मुझे इसमें निवेश करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो सर अगर आपके पास ऑलरेडी निफ्टी 50 है और साथ में निफ्टी नेक्स्ट 50 जो कि एक नेक्स्ट दूसरा index fund है जहां पे आपकी जो नेक्स्ट 50 कंपनीज आती है टॉप 100 कंपनीज में, आप वहां निवेश करते हो, तो आपको इसमें इसमें आप थोड़ा सा एक्सपोजर ले सकते हो। लेकिन अगर आपके पास ऑलरेडी निफ्टी 50 इंडेक्स है, साथ ही में आपके पास मिड कैप फंड्स है और लार्ज कैप फंड्स है, तो आपको इसमें निवेश करना कोई बहुत जरूरी नहीं है, क्योंकि वो ऑलरेडी आप उस पूरे पोर्टफोलियो में ऑलरेडी निवेश कर रहे होंगे। लेकिन अगर आपके पास कोई भी index fund नहीं है और आप index fund में यानी पैसिव काइंड ऑफ इन्वेस्टिंग में जाना चाहते हो, पहली बार आप index fund में पैसा निवेश करना चाहते हो और आपका टेन्योर कम से कम पांच साल से ऊपर है, तो यस आप इस UTI Nifty 200 momentum 30 index में निवेश कर सकते हो। लेकिन ध्यान रखिए, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ शुरू की टॉप 30 कंपनी जिसमें momentum ज़्यादा है और सेक्टर रोटेशन भी होता है as per the market trend, तो ये थोड़ा सा कंपेरेटिव टू निफ्टी 50 रिस्की होगा। और कुछ पर्टिकुलर पीरियड में, जैसा मैंने आपको दिखाया, कुछ पर्टिकुलर पीरियड में निफ्टी 50 जब मार्केट में बहुत ही ज़्यादा तेजी है, जैसे कि 2021 में आफ्टर दिस कोविड, तो यहाँ पे निफ्टी 50 आपको ज़्यादा परफॉर्मेंस देंगे, बिकॉज निफ्टी 50 में किसी भी तरीके का कोई वेटेज का रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, वो फ्री फ्लोट मार्केट कैपिटलाइजेशन पे चलता है। लेकिन Nifty 200 momentum 30 index UTI fund आपका वेटेज का एक कैपिंग है, पाँच साढ़े पाँच परसेंट की वेट, वेट कैपिंग है, तो वहां पे परफॉर्मेंस थोड़ी सी कंपनसेट होगी। तो यही था आज की वीडियो में गाइस। अब वीडियो में आ, आ, अगर आपको ये पसंद आई है तो मेरी रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। साथ ही मैं इस पूरे एक्सेल का जो मैंने आप लोगों को समझाई है, ये एक्सेल मैं अपने Telegram ग्रुप पे डाल रहा हूँ, डाउनलोडेबल लिंक, वहां से जाके आप डाउनलोड कर सकते हो। इसी के साथ में Telegram पे मैं काफ़ी सारी चीज़ें शेयर करते रहता हूँ, अपने इन्वेस्टर्स के साथ में काफ़ी सारी रिसर्च रिपोर्ट शेयर करता हूँ। और नीचे मैं अपना रेफरल लिंक भी दे रहा हूँ Zerodha का, अगर आपने डीमैट अकाउंट खोलना है तो आप नीचे मेरी रेफरल लिंक से डीमैट अकाउंट खोल सकते हो। वहां से अगर आप रेफरल लिंक से डीमैट अकाउंट ओपन करते हो तो Zerodha मुझे थोड़ी सी छोटी सी एक रेफरल फी करता है, लेकिन वो आपकी जेब से नहीं जाने वाला, वो आपकी चॉइस है। तो खैर इस वीडियो को आगे बढ़ाइए, आगे शेयर कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। वंदे मातरम, जय हिंद।